ओके अल्गूड लेट्स गो तो मैं हमी रॉब का मातीन की रिपों में बहुत बस वागत है तो दोस्तों मैं आगे वी टॉक के एक और एपिसोड लेकर सुरूआ जम बात करेंगे आईसेल 5 और आई लिग बारा से जोरी कुछ इंपोर्ड़ नियुज के बारा में तो जाने के लिए वीडियो लास्टथ जरूद देखते रहिए एपसी गोवा के तरब से गोल लगाया था मर्तुदा फॉल ने स्रिफ एक गोल उसके बाद नेक्स्ट आज मैच हो रहा है दो नवंबर आइसल फाइब का नमबर 26 मैच एपसी पुनी सिटी वर्सिस क्रेड़ विलस्टर इपसी पुनी के सिरीज इप सत्रपती स्पोर्स कंप् पर मैच होगा साम सरसाथ बेची मैच स्टार्ट हो जाएगा अब अगर चाहत तो इस मैच को ऑनलाइन होर्स्टर पर और जीटेवी पर देख सकते हो और टीवी में स्टार्ट पोस्न नेटवर्ग पर अब चलिए बात कर लें थे आईसल के एक बहुत ही बड़ा जेडी जो अभी जमस्पूर एफसी के तरफ से खेला है उन्होंने एक डिसमबर 2016 में एफसी गोवा के बिरूद एक गोल लगाया था और उसके बाद उनका ही रुदबा आ रहा था कि ओ योंगेस्ट गोल स्कुरार है आईसल में तो दोस्तों तब उनका एज था अठरा साल चार महिना दो दिन और इसके बाद नेक्स जमस्पूर एफसी का ही खिलारी गोवा मुखी ने एक गोल लगाया 17 अक्टोबर 2018 में तब उनका एज घोसना किया गया था कि 16 सल का है और ओही है आईसल का योंगेस्ट गोल स्कुरार लेकिन दोस्तों उनके एज में अभी लेट जा रहा है कि 16 सल है और एक सल एक भरत है या 3 सल ही बढ़ता है आप मुझे बताईये 2015 का एज बता है कि 15 सल का है और आप 2018 में बताई जा रहा है कि 16 सल का है तभी का अगर डाकुमेंस देखा जाए उनका तो उहां पर देट ठाड के 2002 में तो यहां पर बहुती बड़ा गरबर है बहुती एज को लेकर अभी इनका प्रोब्लेम चल ला है अभी तक आइसल कमेंटी इसको क्लियर नहीं कर पागा है लेकिन दोस्तों उनको देखकर उनका जो सरीर का गठन है सभी को देखते हुए मुझे तो लग रहा है कि उनक पर कुछ भी परिवत्तन नहीं होगा गवर्म मुखी का एज और भी जादा होगा 16 साल से और कोमल थदाड़ी योंगेस्ट गोल स्कुरा रहेगा आईसल के हिस्ट्री में आपका क्या रहा है इस बार में आप मुझे करमेंट में जरूर बताइए और अब चली बात कर लेते से आई कि बारा के बार में तो आई लिगवाड़ा से जुलिया आज कोई भी माच नहीं था तो कुछ भी रेजल समने नहीं आया तो मैं आपको आपको बतां देता हूं नेंग्सेच के बार में önce पगा चाहो तो ऑनलाइन होट्स रपा देख सकते हो जीटीवी पर देख सकते हो और टीवी में स्टार्ट स्पोर्ट थीरी पर और इसके बाद जो नेक्ष नियुज हो मोहन बगन फैनों के लिए एक बहुत बड़ा गुड़ी नियुज है क्योंकि उनका स्टार क्लाडी सोनी नौर्दे पूरी थरा से फिट हो चुका है और साइध ओ आई जो लेफसे के ब्रियुद मैदन में उतर भी सकता है अब कमेंड में बताईए के सोनी नौर्दे का क्या एफेक्ट देहेगा इस मैच पे आए क्या ओ अपना पौइमेंस फिर से जैसा था वह ऐसा कर पाएगा या थोड़ा बाद रग मागाएगा मुझे में अपना राइज जरू दीजिए तो अभी के लिए बास इतना है आपको बहुत बहुत शुक्त है टाइम निकाल के इस वीडियो को देखने के लाब को वीडियो अच्छा लगए तो लाइक जरू कर दिए अपने दोस्तों से चीजों के बार में बते चले है आई इसेल और आई लीक से जुरे मैं आपको मिलता हूं निक्स्ट वीडियो पर तब तक के लिए अलविदा आप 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 आप